हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है techvilla में। मैं हूं आपका दोस्त एंड होस्ट टेक्निकल शशांक। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं canva app में पोस्टर कैसे बनाएं। तो दोस्तों, canva app में आपको पोस्टर बनाने के लिए इसमें बहुत सारे फीचर्स दिए हुए हैं जो बारी-बारी से आपको मैं बताने वाला हूं। सबसे पहले हम चले जाते हैं canva app के अंदर में, और canva app जो है बेसिकली बनाया गया है जिसके अंदर में आपको बने हुए कुछ टेम्पलेट्स मिलते हैं पोस्ट बनाने के लिए। चाहे आप बर्थडे का पोस्ट बनाना चाहते हैं, चाहे आप बनाना चाहते हैं इंस्टाग्राम का पोस्ट या कोई वीडियो या इंस्टाग्राम स्टोरी पोस्टर। तो दोस्तों यहाँ पे आप जैसे ही ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं ऊपर छठवें नंबर में एक बीच में आपको ऑप्शन दिख रहा है पोस्टर का। जैसे ही आप पोस्टर के अंदर में जाते हैं, सबसे पहले अगर आप पोस्टर डिज़ाइन कर रहे हैं, सीधी बात है या तो आप किसी फर्म के लिए काम कर रहे होंगे, या आप अपनी दुकान का बना रहे होंगे, या अपने किसी काम का प्रोफाइल बना रहे होगे, तो उसके लिए पोस्टर आप बनाना चाहते होंगे। तो यहाँ पे अलग-अलग दिया है, जैसे आप देख सकते हैं स्कूल पोस्टर दिया हुआ है, एडवर्टाइजिंग पोस्टर दिया है। अगर आप अपनी चीज़ों का एडवर्टाइज कर रहे हैं तो देख सकते हैं यहाँ पे एडवर्टाइजिंग पोस्टर, उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो मैं आपको एक सिंपल एक आपको एडिटिंग करके बता देता हूँ। इसी तरह से लगभग सारे जितने भी पोस्टर हैं सभी में सेम तरीके से आपको एडिटिंग करनी होगी। तो मैं आपको एडिटिंग बता देता हूँ, सिखा देता हूँ एडिटिंग आपको कैसे करनी है। तो आप सपोज दोस्तों यहाँ पे आप जो है एक पोस्टर आप डिज़ाइन करना चाहते हैं, उस पर एक मैं एक नॉर्मल पोस्टर पे क्लिक कर देता हूँ। देख सकते हैं कि यहाँ बैकग्राउंड में फ़ोटो लगा हुआ है। तो इस फोटो में आप जो है सबसे पहले तो एडिट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर सकते हैं, या फिर इसके नीचे आपको कुछ और ऑप्शन मिल रहे हैं, उसी की तरह आपको रिकमेंडेड ऑप्शन मिल रहे हैं। अगर आपको ऊपर वाला जो पोस्टर है वो पसंद नहीं आ रहा है तो नीचे आपको दूसरे टेम्पलेट्स दिख रहे हैं, उनको भी आप यहाँ पे आके ट्राई कर सकते हैं। तो हम इस पे एडिट पे क्लिक कर देते हैं। एडिट पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जिस भी चीज़ पे आप क्लिक करेंगे वहाँ पे आपको लिखा हुआ जो भी उसके अंदर में लिखा है वो आपको क्लिक हो जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो देख सकते हैं पहली बार जब आप क्लिक करते हैं तो उसको आप यहाँ से उठा के उसको यहाँ से शिफ्ट कर सकते हैं, कहीं भी आपको ले जाना है ले जा सकते हैं। आप चाहते हैं कि आपको एज it is poster जो बना हुआ है इसी में कुछ एडिटिंग करनी है तो यहाँ पे जिस भी फॉन्ट में या जिस चीज़ में आप लिखना चाहते हैं वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। दो तीन बार आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो है कीबोर्ड खुल जाएगी। इसमें आप जाइए और यहाँ पे आप अपनी भी जो भी दुकान के बारे में या जो भी चीज़ें लिखना चाहते हैं वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। सपोज़ मैं यहाँ पे एक हायरिंग का जो है पोस्टर बना रहा हूँ जिसमें मैंने सॉफ्टवेयर इंजीनियर रिक्वायर्ड मांगे हैं और we are looking for you, ये उसी तरह का आपको जो है सेम दिख रहा है, देखने को मिल रहा है। अगर सपोज़ यहाँ पे आपको कोई चीज़ गलती हो जाती है, ये जो आपने लिखा है वो एकदम से उड़ जाता है, तो आपको कुछ नहीं करना है। आपको यहाँ पे ऊपर एक ऑप्शन बना हुआ है बैक का, ऊपर राइट वाला टिक है, उसके बाजू में एक ऑप्शन बना, उस पर आप क्लिक कर दीजिए, तो जो आपने लिखा है जो अचानक से गायब हो गया वो वापस आ जाएगा। इसी में रिकमेंड मैं आपको ये करूँगा कि जो इसमें लिखा हुआ है उसी की जगह आप कुछ और लिख लीजिए और उसको वैसे ही रहने दीजिए जैसा वो है।
उसको अगर आप यहाँ वहाँ शिफ्ट करते हैं तो उसके साथ साथ में आप जो पीछे का बैकग्राउंड है वो भी शिफ्ट करिएगा। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं नीचे और भी चीज़ें लिखी हैं, इसमें अगर आप चेंज करना चाहते हैं इस तरह से एडिट कर लीजिए, दो तीन बार उस पर क्लिक करिए। अगर आप उसमें से कुछ हटाना चाहते हैं, सपोज़ ये मैं यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको मैं हटा देना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा कि उस पर क्लिक करके और यहाँ से इसको जो है डिलीट कर देता हूँ। सपोज़ ये फील्ड ही मुझे नहीं चाहिए तो मैंने इसको डिलीट कर दिया। अब आपका जो पीछे का बैकग्राउंड अगर उसको आप यहाँ से शिफ्ट करना चाहते हैं, खिसकाना चाहते हैं, तो उसको आप ऊपर नीचे कर सकते हैं, खिसका सकते हैं। लास्ट ऑप्शन आपका आता है फ़ोटो का। फ़ोटो में जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपकी नीचे आपको गैलरी खुल जाएगी, जहाँ से आप अगर कोई और फ़ोटो उठा के उसमें डालना चाहते हैं या वीडियो डालना चाहते हैं तो वो भी यहाँ आपको देखने को मिल रहा है। तो इमेज वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, इमेज वाले ऑप्शन पे देख सकते हैं यहाँ पे पहले से कुछ चीज़ें डली हुई हैं। गैलरी वाले ऑप्शन में जाएंगे, गैलरी वाले ऑप्शन में आपको फ़ोटोज़ वीडियोज़ दोनों कुछ देखने को मिल रहे हैं। इसमें से आप जो भी यहाँ पे डालना चाहते हैं तो आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है और वो आपका यहाँ पे आ जाएगा। मैं एक यहाँ पे फ़ोटो आपको डाल के दिखा देता हूँ। सपोज़ ये फ़ोटो हमने यहाँ पे डाल दी है। फ़ोटो को जहाँ तक एडजस्ट हो सकती है फ़ोटो आप एडजस्ट करिए। अगर आप उसको हटाना चाहते हैं तो बैकग्राउंड आप पहले से ऐसा बना लीजिएगा जहाँ पे आप उसको उस तरह से दिखा सकें। सपोज़ हमें इसको छोटा करना है और इसके बैकग्राउंड को भी छोटा करना है, तो इस तरह से हम जो है इसको छोटा कर लेते हैं और इसको नीचे खिसका लेते हैं ताकि हमारा जो इमेज है वो हमको दिखती रहे। तो इस तरह से आप उसको छोटा करके भी आप इस तरह से बना सकते हैं, जो कि थोड़ा अच्छा लगे इस तरह। इसके बाद दोस्तों अगर आप इसमें कुछ और भी चीज़ें ऐड करना चाहते हैं, कुछ और लिखना चाहते हैं, जैसे फॉन्ट वगैरह ऐड करना चाहते हैं, टेक्स्ट, तो यहाँ पे नीचे आप कॉर्नर में देखेंगे एक प्लस का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर दीजिए। करने के बाद में यहाँ पे text, image, video, sticker, illustration यहाँ पे दिया हुआ है, टेम्पलेट्स, जो भी आप डालना चाहते हैं वो सारा कुछ आप यहाँ पे डाल सकते हैं। पेज का ऑप्शन भी दिया है। सपोज़ आप यहाँ पे कोई टेक्स्ट डालना चाहते हैं तो टेक्स्ट पे सिंपली क्लिक करिए, यहाँ जाके आप उसका आप जो है सिलेक्ट कर लीजिए आप क्या लिखना चाहते हैं, उसका जो फॉन्ट का स्टाइल है वो कैसा होगा वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। सपोज़ हमारा ये स्टाइल है तो हमने इसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया और करने के बाद में इसके अंदर में जो भी आप लिखना चाहते हैं, है ना, पहले से जो लिखा हुआ उस पर जाइए और यहाँ पे आप जो है बेस्ट बिल भी जो भी आप लिखना चाहते हैं वो आप वहाँ पे लिख दीजिए, है ना। इस तरह से आप अपनी चीज़ों को लिख के और वहाँ पे छोड़ सकते हैं। प्लस वाले ऑप्शन में दूसरा ऑप्शन इमेज का है। अगर इसके पीछे आपको इमेज लगाना चाहते हैं, पहले से यहाँ गैलरी में कुछ इमेजेस दी हुई हैं इनकी, इस जो आपको इमेज वाले ऑप्शन मिल जाएगी। अगर आपके पास इमेजेस नहीं है तो आप यहाँ से उठा सकते हैं और इस तरह से आपको इमेजेस उठा लेनी है और उठाने के बाद में इधर से इमेज आप उठा के आपको जहाँ भी रखनी है इमेज को आप वहाँ पे लगा सकते हैं।
और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे अगर सपोज़ कोई इमेज है या यहाँ पे फ़ॉन्ट है, अगर हम इस फ़ॉन्ट के ऊपर में इमेज को लगाना चाहते हैं, जैसे मैं यहाँ पे इसको ला रहा हूँ, है ना, और ये जो है इस पर बैठ नहीं रहा है, इसका कलर मैं चेंज कर देता हूँ, है ना। ये करने के बाद आप देख सकते हैं ये हमारा बैकग्राउंड में आ रहा है जबकि इमेज बाहर आ रही है। तो हम इसको जो है अगर हमें बाहर लाना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर आपको ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो इससे आप आगे ला सकते हैं इस चीज़ को। और लाने लाने के बाद में आपको राइट टिक पे क्लिक कर देना है। फ़ॉन्ट का अगर आप कलर वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ आके कर सकते हैं। तो ये तरीका है इसको एडिट करने का। और इसको छोटा कर देते हैं और उठा के हम उसको वहाँ पे लगा देते हैं जहाँ हमें लगाना है। तो इस तरह से जो है आप उसको आगे पीछे भी कर सकते हैं। और अपनी फ़ोटो को बनाने के बाद में ऊपर देख सकते हैं एक अपलोड का ऑप्शन है और एक डाउनलोड का ऑप्शन है। डाउनलोड वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर लीजिए, क्लिक कर देना है आपको फ्री वाले ऑप्शन पे, क्योंकि ये वैसे तो मेरी फ़ोटो डायरेक्ट सेव हो जाती है, आपको शुरू में ऑप्शन देगा तो आप इसको जो है डायरेक्ट कर दीजिएगा। इसके बाद में दोस्तों आप अगर इसकी जो इमेज हमारी अभी हमने डाउन बनाई है, एडिट करी है, इसको आप अपने रिसेंट में जाके आप देख सकते हैं जो आपने फ़ोटो एडिट करी है वो एज़ it is वहाँ पे आ गई है। कई बार।